अब हम ग्यारहवीं और बारहवीं के बायो स्ट्रीम वाले बच्चों के लिए बायो का कोर्स लॉन्च करने जा रहे हैं, जिसमें हम NEET पर भी फोकस करेंगे। इसके अलावा आप जिस भी फील्ड के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं, जिससे हम और भी टारगेटेड वीडियो बना सकें और आप तक अच्छा कंटेंट पहुंचा सकें।
नमस्कार, Aacharya के इस online platform में आपका स्वागत है। आज हम शुरू करने जा रहे हैं जीव विज्ञान। जीव विज्ञान जो बहुत ज़रूरी है आपके NEET एग्ज़ाम के लिए और क्लास 11 और ट्वेल्थ के लिए। अगर आप अपने फ्यूचर में डॉक्टर बनने, नर्स बनने या फिर मेडिकल फील्ड में जाने की सोच रहे हैं तो यह सब्जेक्ट आपके बहुत काम आएगा और इसे आपको पढ़ना पड़ेगा। ठीक, तो हम ये करेंगे कि कक्षा ग्यारहवीं और बारहवीं की पूरी जीव विज्ञान, पूरी biology हम शुरुआत से लेकर अंत तक इसको ख़त्म करने का प्रयास करेंगे। तो यह आज आपका पहला लेक्चर है, इसमें हम सिर्फ बेसिक्स के बारे में जानेंगे कि जीव विज्ञान क्या होता है और उसमें हम क्या-क्या पढ़ते हैं और हमारा क्या अप्रोच रहेगा, किस तरह हम इसको कंप्लीट करेंगे। आते हैं जीव विज्ञान पे। तो इस सब्जेक्ट में हम पाठ्यक्रम में अगर देखें तो हम पाठ्यक्रम में क्या पढ़ने वाले हैं, तो इसमें हम पहले MP Board और cbse की कक्षा 11 का पूरा पाठ्यक्रम पूरा करेंगे। मतलब hindi माध्यम में जो भी MP Board और cbse में जो भी पढ़ना होता है उसको हम इसमें कंप्लीट करेंगे। आपको बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेनी है, आपको नोट्स भी इससे मिलेंगे और इसमें आपको समझाया भी जाएगा और हम इसको पीपीटी के थ्रू पढ़ेंगे जिससे आपको आसानी से चीज़ें समझ आ सके और समय समय पर डायग्राम्स के माध्यम से भी समझने का प्रयास करेंगे। कक्षा 11 के सिलेबस से आगे का सिलेबस हम पढ़ते हैं कक्षा 12 में। मतलब जब तक आप ग्यारहवीं सिलेबस कंप्लीट नहीं करेंगे उसको बारहवीं आप समझ में नहीं आएगी, इसलिए हम सीक्वेंस वाइज चलेंगे। पहले ग्यारहवीं कंप्लीट करेंगे फिर बारहवीं में जाएंगे। तो कक्षा 11 के बाद हम जाएंगे 12 में। उसके बाद साथ साथ हम बीच बीच में NEET के पुराने क्वेश्चंस भी देखते रहेंगे और किस प्रकार के क्वेश्चन इस टॉपिक से बन सकते हैं उनको भी देखते रहेंगे। तो कुल मिला के हमारा अप्रोच ये रहेगा ग्यारहवीं बारहवीं और साथ में कॉम्पिटिटिव परीक्षा की भी तैयारी होती रहे। अब ये अब ये पहला प्रश्न आता है कि जीव विज्ञान की परिभाषा क्या है, कि जीव विज्ञान होता क्या है। तो जीव विज्ञान विज्ञान की वह शाखा है जिसमें सजीवों की संरचना, कार्य की वृद्धि व विकास का अध्ययन किया जाता है। मतलब जैसे कोई भी एक सजीव, जैसे मनुष्य की ही बात करें, मानव की बात करें, तो उसकी एक संरचना है कि उसमें दो हाथ होंगे, दो पैर होंगे, एक सिर होगा, एक हृदय होगा, दो दो फेफड़े होंगे।
उन सब का अपना अपना कार्य है। अब ये होता है बच्चों में शुरू में चीज़ें छोटी रहती हैं, हाथ छोटे रहते हैं, पूरा शरीर छोटा रहता है, धीरे धीरे वो बढ़ता जाता है और उसका विकास होता रहता है। विकास कैसा? शारीरिक, मानसिक और अलग अलग तरीके का विकास होता है। तो इसी का अध्ययन करने को ही हम क्या कहते हैं? जीव विज्ञान कहते हैं। तो जो biology शब्द है, जीव विज्ञान शब्द है, इसका पहले बार इस्तेमाल किया था लैमार्क और ट्रेविरेनस ने। इनका नाम आपको याद रखना है। तो पहली बार नाम biology किसने उपयोग किया था शब्द का? लैमार्क और ट्रेविने ट्रेविरेनस ने। ये दोनों वैज्ञानिकों ने सन 1801 में इसका उपयोग किया था। इसके बाद जीव विज्ञान का जनक किसको कहा जाता है? जीव विज्ञान का जनक कहा जाता है अरस्तु को, एरिस्टोटल को। उन्होंने ही पहली बार इन सब के बारे में बात करना शुरू किया था। उन्होंने उन्होंने कभी भी शब्द biology इस्तेमाल नहीं किया था, उन्होंने सिर्फ जीव जीव विज्ञान के बारे में बात करनी शुरू की थी। इसके बाद आते हैं कि हम जीव विज्ञान में क्या क्या पढ़ते हैं। तो हमारे सिलेबस में मेनली जीव विज्ञान की दो शाखा हमको मेनली पढ़नी है। पहली है आपकी वनस्पति विज्ञान और दूसरी है आपकी जंतु विज्ञान। अब ये आपके मन में आ रहा होगा कि जो वनस्पति विज्ञान है, बॉटनी है, और जंतु विज्ञान जूलॉजी, इसके अंदर क्या क्या है। तो वनस्पति विज्ञान नाम से ही समझ में आ रहा है कि इसके अंतर्गत हम पेड़ और पौधों का अध्ययन करेंगे। पेड़ और पौधों का अध्ययन करेंगे कि पेड़ कैसे होते हैं, पौधे कैसे होते हैं, उन सब के बारे में। और वही जंतु विज्ञान में हम बात करेंगे प्राणियों के बारे में। ठीक, तो ये एकदम जीवित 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 संरचनाओं के बारे में है। तो इसमें हम पेड़ पौधों के बारे में बात करेंगे वनस्पति विज्ञान में, और जंतु विज्ञान में बात करेंगे हम प्राणियों के बारे में। इसके बाद वनस्पति विज्ञान का जनक कहा जाता है थियोफ्रेस्टस को, थियोफ्रेस्टस को, जिन्होंने जिन्होंने वनस्पति विज्ञान के बारे में बात करना शुरू किया था। इसके बाद अरस्तु, जो हमने पहले देखा कि जो जीव विज्ञान के भी जनक है, उनको ही जंतु विज्ञान के जनक कहा जाता है, क्योंकि उन्होंने जंतु के बारे में ही लिखना शुरू किया था। तो ये था आपका आपका बेसिक सा लेक्चर। अगर आपको ये पसंद आया हो और अगर आप चाहते हैं कि हम इस कोर्स को पूरा कंप्लीट करें, साथ साथ NEET की तैयारी करें, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करने में मदद करें। धन्यवाद।